दोस्तों, अपनी यूट्यूब वीडियो से लाखों के चेहरे पर हंसी लाने वाले मशहूर यूट्यूबर और इंफ्लूएंसर भुवन बाम पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। शनिवार को भुवन बाम ने अपने इंस्टाग्राम पर जानकारी दी कि कोरोना वायरस की वजह से उनके सिर से माता-पिता का साया उठ गया है। भुवन ने अपने मम्मी पापा की कई तस्वीरें शेयर कर भावुक पोस्ट में लिखा कि क्या मैं अच्छा बेटा नहीं था। लोकप्रिय यूट्यूबर भुवन बाम के फैंस ने जब ये खबर सुनी तो वो टूट गए। इस मुश्किल घड़ी में भुवन बाम के लिए सोशल मीडिया पर उनके फैंस का सपोर्ट उमड़ पड़ा। यूट्यूबर भुवन बाम ने शनिवार रात साढ़े सात बजे फैंस को इस बुरी खबर की जानकारी दी। उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा कि कोरोना की वजह से मैंने अपनी दोनों लाइफलाइंस को खो दिया। आई और बाबा के बिना कुछ भी पहले जैसा नहीं रहेगा। एक महीने में सब कुछ बिखर चुका है, घर, सपने, सब कुछ। मेरी आई मेरे पास नहीं है, मेरे बाबा मेरे साथ नहीं है। अब शुरू से जीवन जीना सीखना पड़ेगा, मन नहीं कर रहा। भुवन बाम ने आगे सवाल पूछते हुए लिखा कि क्या मैं अच्छा बेटा नहीं? क्या मैंने उन्हें बचाने के लिए जो किया वो काफ़ी नहीं था? मुझे इन सवालों के साथ हमेशा जीना पड़ेगा। उन्हें फिर से देखने के लिए इंतज़ार नहीं कर सकता। काश वो दिन जल्दी आए। भुवन बाम के इस पोस्ट से उनकी हालत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो पूरी तरह से टूट चुके हैं। भुवन बाम के इस पोस्ट के बाद सोशल मीडिया पर भी लोग भावुक हो गए और फैंस और दोस्त उन्हें इस मुश्किल घड़ी का सामना करने की हिम्मत दे रहे हैं। फेमस यूट्यूबर और भुवन बाम के दोस्त आशीष चंचलानी ने लिखा कि मैं स्तब्ध हूँ, हम सब तेरे साथ हैं भाई, हमेशा रहेंगे। कोई भी तेरी जगह नहीं ले सकता, कोई भी उस दर्द को नहीं समझ सकता जिससे तुम गुजर रहे हो। सब तुमसे प्यार करते हैं। मेरी और मेरी पूरी फैमिली की प्रार्थना उनके साथ है। ओम शांति। आशीष चंचलानी के अलावा भुवन की इस पोस्ट पर राजकुमार राव, ताहिरा कश्यप, केरी मिनाटी, मुकेश छाबड़ा ने भी कमेंट कर दुख जताया। दोस्तों, कोरोना ने कई घरों को उजाड़ कर रख दिया है। ऐसे में अब ये खबर आई है कि मशहूर यूट्यूबर भुवन बाम के माता-पिता दोनों का निधन कोरोना की वजह से हो गया है और इसकी वजह से उनके फैंस बहुत टूट गए हैं और भुवन बाम भी पूरी तरह से टूट चुके हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि 2020 के नवंबर के महीने में भुवन को खुद कोविड हुआ था। उस वक्त वो अपने घर पर ही थे, जहां उन्होंने खुद की एक स्टोरी शेयर करते हुए बताया था कि उन्हें कोविड हुआ है, जिसके बाद से लगातार वो अपने घर पर ही थे, लेकिन उनके पिता की तबीयत पिछले कुछ साल से ख़राब चल रही थी, जिस वजह से उनका इलाज चल रहा था। भुवन कई दिनों से सोशल मीडिया से बहुत दूर थे। वो लगातार अपने माता-पिता का ख्याल रखने में लगे हुए थे, लेकिन इस तरह से उनके माता-पिता का जाना उन्हें बिल्कुल सहन नहीं हो रहा है।
सोशल मीडिया पर अपना पोस्ट शेयर करते हुए उन्होंने लिखा कि मैंने अपने दोनों लाइफलाइन को इस कोविड में खो दिया है। एक महीने में सब कुछ बिखर चुका है, घर, सपने, सब कुछ। मेरी आई के बिना कुछ नहीं, मेरे बाबा के बिना कुछ नहीं है। तो ये थी दोस्तों एक बहुत ही दुखद खबर, यूट्यूबर भुवन बाम के माता-पिता के निधन की खबर, जो कि एक बहुत ही दुखद घटना है, एक बहुत ही बुरी खबर है। हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। ओम शांति।